Hello everyone, good evening to all of you. Once again, welcome back on my YouTube channel Learn with Concept by Archana Vishwakarma. Now it's me signing on. Hope you all are good. जैसा कि आपको पता है कि हम कोर्स फोर की सीरीज़ को कंप्लीट करने की कोशिश कर रहे थे और उसमें बहुत सारे टॉपिक्स हो गए हैं जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है कोर्स फोर के हिसाब से। I hope आपने उन वीडियोस को देखा होगा। हाँ, एक चीज़ और कहना चाहूँगी, due to the health issue मैं कुछ टाइम से वीडियो प्रॉपर अपलोड नहीं कर पा रही हूँ, उसके लिए क्षमा चाहती हूँ। बट फिर भी ये कोशिश आगे जारी रहेगी और इन वीडियोस के थ्रू कोशिश रहेगा कि आप प्रॉपर पढ़ सकें। Hope you better understand and hope you getting my point. तो एज you know हमारा कोर्स फोर का सीरीज़ चल रहा था languageacrossthecurriculum, पाठ्यक्रम में भाषा। ठीक है कि पाठ्यक्रम में भाषा का औचित्य क्या है, इंपॉर्टेंस क्या है, आफ्टर ऑल ये पेपर हम क्यों पढ़ रहे हैं। तो आपको पता है हमारी जो लैंग्वेज स्किल थी, यानी जिसको हम भाषा कौशल बोलते हैं, तो आपको उसमें हमने चार स्किल पढ़ाई थी ना, listening, speaking, reading and the last one is the writing. तो जो एल एस आर डब्ल्यू का कॉन्सेप्ट है, जिसको हम listening, speaking, reading and writing बोलते हैं, वो तब तक कंप्लीट नहीं होगा तब तक आपकी जो लैंग्वेज स्किल है, जो भाषा कौशल है, तब तक कंप्लीट नहीं होगा जब तक आप इन चारों स्किल्स को प्रॉपर अपने पॉइंट ऑफ व्यू से अडॉप्ट नहीं कर लेते हो। तो विदाउट टेकिंग एनी टाइम आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। आज का जो मेन टॉपिक है, चौथा स्किल है हमारा आज writing skill. इससे पहले हमारा लिसनिंग स्किल पे, रीडिंग स्किल पे और स्पीकिंग पे, सब पे कंप्लीट वीडियो पड़ा हुआ है। languageacrossthecourse फोर का, करिकुलम का वीडियो प्लेलिस्ट पूरा पड़ा हुआ है, आप आराम से जाकर देख सकते हैं वहाँ से टॉपिक वाइज। ओके, आज का टॉपिक है writing skill, जिसको हम हिंदी में हिंदी में लेखन कौशल बोलते हैं। तो हम यहाँ पे आज introduction पढ़ेंगे, meaning पढ़ने की कोशिश करेंगे and as well you know that कि हम defintion भी पढ़ेंगे। तो देखिए बेसिकली writing skill होता क्या है, आपको पता ही है कि व्यक्ति या हम पर्सन जब भी हम अपने विचारों को प्रकट करते हैं तो दो तरीके से प्रकट कर सकते हैं। एक तो हम बोलकर प्रकट कर सकते हैं, दूसरा हम लिख कर कर सकते हैं, आपको अच्छे से पता हो। लेकिन हम बोलकर तभी प्रकट कर सकते हैं जब सामने वाला बंदा या व्यक्ति हमारे साथ में हो, है ना। तो ऐसे को तो हम क्या करेंगे, अपनी फीलिंग शेयर कर देंगे बोलकर। बट सपोज कीजिए जो बंदा बहुत दूर रहता हो, तो क्या पॉसिबल है कि बोल करके हम अपनी बातों को उन तक पहुंचा सकते हैं? शायद नहीं पॉसिबल होगा मेरे अकॉर्डिंग, आपके अकॉर्डिंग भी। तो वही चीज़ है, उसके लिए क्या होता है, writing skill, लिखित लिखित रूप में अगर कोई दूर बैठा है, कोई हमारे स्टेट से बाहर है, हमारे सिटी से बाहर है, आउट ऑफ टाउन है, आउट ऑफ कंट्री है या आउट ऑफ सिटी है, तो हम क्या करते हैं अपनी बातों को कहने के लिए, उनसे अपनी फीलिंग्स को, अपने भाव को, अपने विचारों को करने के लिए क्या करते हैं, जाहिर सी बात है उन्हें एक लेटर लिखते हैं। तो जब वो लेटर लिखेंगे तो हमें भी writing skill आनी चाहिए ना, तभी तो हम किसी लेटर को या किसी पत्र को लिख पाएंगे। और सबसे बड़ी बात है writing skill का मतलब ये है कि हम अपनी जो फीलिंग्स हैं, हमारी जो भाव हैं, हमारे जो विचार हैं, उनको हम प्रॉपर writing के माध्यम से उस पेपर पर उतार सकें। यही मेन पर्पस होता है writing skill का। और इसी को ही लैंग्वेज का एक जो लिखित इंपॉर्टेंट रोल है, यही रोल है। यानी कि हम जो प्रोनाउंसिएशन करते हैं, जिन साउंड्स को हम यूज़ करते हैं सिंबल के फॉर्म में, वो क्या है, एक तरीके की writing है, है ना। जो हम सिंबल्स नहीं जानेंगे, अक्षर नहीं जानेंगे, वर्ड नहीं जानेंगे और किसी की लिपि नहीं जानेंगे, ध्वनि चिन्ह लाइक प्रतीक और ये साउंड्स वगैरह जो होते हैं, अगर हम उनको आइडेंटिफाई नहीं कर पाएंगे तो हमारी writing skill बहुत बेटर नहीं होगी, है ना। तो इस इस तरीके से हम ये बोल सकते हैं जो सिंबल्स हैं, जो ध्वनि हैं, है ना, उनके सिंबल्स जो लिपि वगैरह हैं, उनके डेवलपमेंट के लिए हमें writing skill आनी चाहिए। और ये सब अगर डेवलप है हमारे अंदर तो हम प्रॉपर वे में किसी को भी अच्छे से अपनी writing से इम्प्रेस कर सकते हैं। मेन तो ये है, ठीक ना। और writing कैसी होनी चाहिए, भाषा की ही एक ध्वनि है जिसको हम लिपिबद्ध करना सिखाते हैं, या लिपिबद्ध करना ही क्या कहलाता है, लिखना। अगर हम अदर लैंग्वेज में बात करेंगे तो भाषा की जो ध्वनियां हैं उनको क्या करना है, आपको लिपिबद्ध करना ही क्या कहलाएगा, आपका लिखना। और लिखना कैसा होगा, काफ़ी शुद्ध होगा, सुनिश्चित होगा और स्पष्ट होगा, ताकि सामने वाला व्यक्ति जब वो आपका लेटर पढ़े या आपका रिव्यू पढ़े तो आपके भावों के माध्यम से आपके जो विचार हैं, आपका जो लिखने का तरीका है, वो उसको प्रॉपर वे में समझ में आ जाए, तभी तो हमारा लिखना सक्सेसफुल होगा। अदरवाइज तो हमारा लिखने के लिए बहुत सारे लोगों ने बहुत कुछ लिख देते हैं, बट क्या समझ में आती है। कभी-कभी आपने देखा होगा, हमने ये कहते सुना है कि इस बुक की लैंग्वेज बहुत अच्छी है, ठीक है। तो यानी लैंग्वेज अच्छी होने का मतलब है कि चीज़ें हमें समझ में आ रही हैं, हमारे लिए ईजी टू यूज़ है, हम प्रॉपर वे से पढ़ पा रहे हैं। यानी कि उस ऑथर या राइटर ने जिसने भी आपकी पुस्तक लिखी है, जिसने भी आपकी बुक लिखी है, उसको शब्दों का अच्छे से नॉलेज था, उसको प्रोनाउंसिएशन अच्छे से हो पा रहा था और उसको पता था कि हम किस लैंग्वेज के माध्यम से, किस भाषा के माध्यम से बच्चों के, अ, भावों को समझ सकें और समझ कर क्या करें, उस बुक को प्रॉपर वे में लिख सकें। तो ये सारी चीज़ें बहुत मैटर करती हैं। देखिए, हम बोलकर अपनी बात को कह तो सकते हैं सामने वाले तक, लेकिन वो टेम्पररी होता है, वो परमानेंट नहीं होता है। हमने आज बोल दिया कि चलो मेरी ये फीलिंग है और मैं आज बहुत थक गया हूँ, व्हाटएवर, मतलब किसी भी तरीके का स्पीकिंग, मतलब क्या होता है, वो परमानेंट नहीं होता, वो टेम्पररी होता है, एक टाइम के बाद हमारे दिमाग से स्किप हो जाता है। बट writing एक ऐसी स्किल है जो कि क्या होती है, वो परमानेंट होती है। जब भी हम कोशिश करते हैं चीज़ों को लिख कर रटने की, आपने ये देखा होगा बच्चों को हमेशा बोला जाता है, बच्चे हों चाहे छो-, बड़े छोटे बच्चे हों, विद्यार्थी, बड़े विद्यार्थी भी हों, तो भी उनको बोला जाता है कि आपको जो प्रैक्टिस करनी है वो लिख कर करनी है। इसलिए बोला जाता है कि लिखने से बच्चे के अंदर क्या होता है, भाषा डेवलपमेंट बहुत अच्छे से होता है, लैंग्वेज डेवलपमेंट बहुत अच्छे से होता है। और चीज़ों को लिख कर पढ़ने से, आई मीन लिख कर बोलने से वो चीज़ें परमानेंट रहती हैं हमारे दिमाग में, ठीक ना। हंड्रेड परसेंट नहीं रहेंगी लेकिन कुछ तो रहेंगी, क्योंकि एक टाइम के बाद हमारी मेमोरी जो होती है वो कहीं ना कहीं डिस्परेट होने लगती है, धुंधली सी होने लगती है, हम चीज़ों को भूलने लगते हैं, रिकॉल अच्छे से नहीं कर पाते हैं। तो ये writing skill है। और एक तरीके का देखा जाए तो writing skill क्या है, ये ग्राफिटिकल रिप्रेजेंटेशन है आपके भाषण का, आपकी स्पीच का, आप जो एक्ट करना चाह रहे हो एक तरीके से क्या है वो भी है, एक तरीका है, है ना। अगर हम बात करते हैं, अपनी बात को कन्वे करना चाहते हैं तो एक प्रोसेस भी है writing, ठीक है, जहाँ पे हम सिंबल्स को क्या करते हैं, अरेंज्ड करते हैं अपने कन्वेंशन के according, from words to words, है ना, जो ताकि सामने वाला बंदा एक सेंटेंस जो दे रहे हैं हम उसे, उसको वो समझ में आए वो बात। तो मेन ये था हमारा writing skill का introduction. अब फटाफट अपने, अ, डायरी पे आते हैं कि क्या-क्या लिखा हुआ है मैंने। देखिए, writing skills are an important part of communication.
आपको पता है कि भाषा क्या है? भाषा communication का एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। communication का मतलब है अपने विचारों को एक जगह से दूसरी जगह पे पहुंचाना, ठीक है ना। लेखन कौशल क्या है? communication का एक बहुत इंपॉर्टेंट हिस्सा है। नेक्स्ट पॉइंट हमारा, writing is a kind of talk. As we write we communicate with someone, although most often the person we are communicating with is not present in the form of us. देखिए कभी-कभी क्या होता है, हम चीज़ों को लिख देते हैं, ठीक है। लेखन एक तरीके की स्किल है, जैसा आप हम लिखते हैं और हम क्या करते हैं, किसी के साथ बातचीत करते हैं, किसी का संवाद, साथ संवाद करते हैं। तो हालाँकि सबसे अधिक बार जिस व्यक्ति के साथ हम डिस्कशन करेंगे वो मौजूद नहीं है, फिर भी हम चीज़ों को लिखकर बता सकते हैं, communicate कर सकते हैं। अगर वो आपके सामने प्रेजेंट नहीं भी है तो, तो भी हम क्या कर सकते हैं, उन्हें लेटर लिखकर या किसी तरह का पत्र लिखकर हम उनकी बातों को क्या कर सकते हैं, अपनी उन, उन तक अपनी बातों को पहुंचा सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है, at the same time it is true that we do a lot of writing simple simply to present something, a piece of information, an idea and memory. अगर हम एक समय की बात करते हैं और एक ही समय में ये सच है कि बहुत से लोग जो होते हैं ना अलग-अलग तरीके से लिखने लगते हैं और सबको पता होता है, तो एक तरीके का writing skill क्या हुआ, एक तरह की जानकारी हुई, आपका एक आइडिया हुआ, आपका एक क्या हुआ, मेमोरी हुआ, यानी किस प्रति स्मृति हुई। चीजें आपकी मेमोरी में रहेंगी तभी आप प्रॉपर वे में लिख पाओगे, अदरवाइज बहुत दिक्कत होगी। नेक्स्ट है, but even in this role writing can be seen, writing can be seen, sorry, but even in this role writing can be seen as talk with oneself. यानी अगर हम इस भूमिका में बात करेंगे, इस रोल में बात करेंगे, तो जो writing skill है वो स्वयं के साथ कहीं ना कहीं बातचीत करके भी देखी जा सकती है। कि आपने एक चीज़ नोटिस की होगी, जब भी हम चीज़ों को लिखते हैं तो उसको मन में पढ़ते रहते हैं, मन में बोल बोल कर, मन में बोलने का नहीं, साइलेंट रीडिंग करते रहते हैं, साइलेंटली मतलब बोलते रहते हैं, उसको बाहर लाउडली नहीं बोलते हैं, लेकिन मन में अपना बोल बोल कर चीज़ों को हम कॉपी या पेज पे उतारते हैं। Now if I write about my experience on this day in a diary, I will be proving the, these experiences more probably within the hope that I would myself like to read about them again someday. इसी में अगर हम बात करते हैं, अगर आपने देखा होगा, मैं अगर एक दिन के अनुभव अपने एक्सपीरियंस के बारे में बात करूं तो जैसे मैं एक डायरी लिखती हूँ, ठीक है, तो मैं डायरी में क्या करती हूँ, मैं डायरी में उन उन चीज़ों को नोट, नोट डाउन करती हूँ जो मुझे लगता है कि मैं भूल सकती हूँ। जैसे हम अपने बजट के लिए एक डायरी बनाते हैं, इसके अलावा हम अपने डेट शीट के लिए एक डायरी बनाते हैं, तो हमारा जो डेली का एक्सपीरियंस है उसको हम इस पर नोट करते जाते हैं। इसलिए नोट करते जाते हैं कि मान लीजिए हम कल को अगर कुछ भूल जाएँगे तो अगर वो रिटर्न में हमारे पास रहेगा, डायरी में लिखा हुआ रहेगा, तो उसको उठाकर हम पढ़ सकते हैं और उस पर हम डिस्कशन भी कर सकते हैं। तो ये भी मैटर करता है, यानी कि लिखना एक तरीके से बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप चीज़ों को भूलते हैं तो आप भूल नहीं पाएंगे। Okay, now we come to the next point.
हो, नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, as the teacher then we must introduce writing to young children as a form of talk. As a form of talk का मतलब as teachers then we must introduce writing to young children as a form of talk. देखो, बीइंग अ टीचर, हम एक शिक्षक के रूप में छोटे बच्चों से जो बातचीत करते हैं उसको शुरू में ही उनको लिखना सिखाना चाहिए, जो छोटे बच्चे होते हैं, क्योंकि देखिए लिखने की प्रैक्टिस अगर बचपन से हो जाएगी तो बच्चों को क्या होगा, जो उनकी गलतियाँ होंगी कहीं ना कहीं टीचर सुधारेगा और सुधार कर उसको इम्प्रूव करने की कोशिश करेगा। नेक्स्ट है, by the time children come to school for the first time, they are already capable of talking with the confident, with confidence, with confidence a variety of people on a variety of topics. क्या होता है, जब हम पहली बार बच्चे स्कूल जाते हैं तो उनको पता होता है कि हम क्या करेंगे, अलग-अलग लोगों के साथ, अ, मतलब मिलेंगे और अलग-अलग सब्जेक्ट से बात करेंगे, विभिन्न प्रकार के लोगों के साथ जाएँगे और जो उनके साथ हम अपनी बात को रखेंगे वो बिल्कुल कॉन्फिडेंस के साथ रखेंगे। तो अगर प्रॉपर वे में उन्हें लिखना आता है तो डेफिनेटली वो जो बोलेंगे, वो जो बोलेंगे वो प्रॉपर वे से कॉन्फिडेंस के साथ बोलेंगे और वैरायटी भी रहेगी। एग्जाम्पल क्या है, राइटिंग अ रिपोर्ट। जिसे हम राइटिंग अ रिपोर्ट का मतलब समझ सकते हैं कि किसी भी चीज़ के, के बारे में लिखना, राइटिंग लिखना। सपोज करो बीएड में एक्सकर्शन होता है या टूर होता है, तो टूर पे हम जब भी बच्चों को ले जाते हैं तो हम बोलते हैं कि आपको एक रिपोर्ट तैयार करनी है, तो बच्चे घूम कर आएँगे और उस रिपोर्ट को तैयार करेंगे। तो रिपोर्ट उस, उसी बच्चे की बहुत अच्छे से तैयार होगी जिसके अंदर writing skill प्रॉपर वे में डेवलप्ड होगी। नेक्स्ट है रिव्यूज। रिव्यूज का मतलब है कि हम पर्टिकुलर किसी बुक का रिव्यू कर सकते हैं कि ऑथर ने किस तरीके से बुक लिखी है, क्या, कौन से ऑथर ने बुक लिखी है, बुक में कौन से अच्छे पॉइंट्स हैं, बुक में कौन से अच्छे निगेटिव पॉइंट्स हैं। इसके अलावा बुक को क्रिटिक, क्रिटिसाइज भी कर सकते हैं, बुक के क्रिटिकल एनालिसिस भी कर सकते हैं। तो हम रिव्यूज़ में ये सारे पॉइंट्स लिखते हैं, तो उसके लिए भी क्या है, हमारे अंदर writing skill डेवलप होनी चाहिए। नेक्स्ट हमारा नोटिस, जिसे आपने देखा होगा स्कूल में नोटिस बोर्ड होता है, तो नोटिस बोर्ड पे भी क्या उसको प्रॉपर वे से डेकोरेट करना होता है। तो बच्चों को बोला जाता है ना कि आपको नोटिस बोर्ड डेकोरेट करना है, इट मीन्स आपकी राइटिंग बहुत अच्छी होनी चाहिए ताकि आप शुद्ध और स्वच्छ अक्षरों में लिख सकें, ताकि लोगों को पढ़ने में दिक्कत ना हो। तो इसके लिए प्रॉपर स्पेस अच्छे से होना चाहिए राइटिंग के लिए, राइटिंग सुंदर होनी चाहिए, नीट एंड क्लीन होनी चाहिए। इसके अलावा लेटर्स एक्सेट्रा, तो वो जा जैसे लेटर्स, लेटर्स हम कब लिखते हैं, जब हमें छुट्टी की जरूरत होती है, हम पत्र लिखते हैं, एप्लीकेशन लिखते हैं, एप्लीकेशन फॉर लीव लिखते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो वो हैं कहीं ना कहीं आपके किस में आ रही हैं, आपके ये पूरे, अ, writing skill में आ रही हैं। यहाँ पे मैंने नोट करके लिखा हुआ है बायरन, ठीक है, 1988 की report states that the writing involves encoding of a message of a some kind, that is we translate our thoughts into language. देखिए ब्रायन 1988 के अकॉर्डिंग क्या है, अर्थात हम अपने लेखन में क्या करते हैं, writing skill में क्या करते हैं कि किसी प्रकार के संदेश को क्या करते हैं, एनकोडिंग करते हैं, या अर्थ-, अर्थात में कि एनकोडिंग का मतलब क्या हुआ यहाँ पे कि हम अपने विचारों को एक भाषा का रूप देते हैं, भाषा में ट्रांसलेट करते हैं, है ना। हमारे अंदर जो भाव है, हमारे अंदर जो विचार है, उसको हम एक सेंटेंस के फॉर्म में लिखने की कोशिश करते हैं। नोट नंबर नेक्स्ट है, Writing is a means of expressing or communicating in print, which involves the interaction of cognitive and physical factor. Bromley 2007 and promotes the social, emotional and the cognitive development like Love, Burns and Root 2000 etc. तो लेखन अनुभव क्या है, एक तरीके का प्रिंट है, ठीक है, प्रिंट इन द सेंस कि प्रिंट के फॉर्म में भी हम अपनी बातों को communicate कर सकते हैं। एक तरीके से जो प्रिंट, प्रिंटिंग मटेरियल है वो क्या है, communication का एक बहुत बड़ा टूल है जिसको हम संचार बोलते हैं। संचार एक बहुत बड़ा साधन है किसका, लिखने के अनुभव को शेयर। आप लोगों ने देखा होगा बहुत सारी प्रतिलिपि वगैरह आती हैं, स्टोरी बुक्स वगैरह आती हैं, तो वो सारे क्या करते हैं, अपने एप्लीकेशन ही, अपनी एक्सपीरियंसेस को तो शेयर करते हैं और वो शेयर करने के बाद सामने वाले को जाकर दे देते हैं पब्लिश होने के लिए। तो ये सब क्या है, प्रिंटिंग मटीरियल आपकी writing skill को, राइटिंग एक्सपीरियंस को शेयर करता है, जिसमें कॉग्निटिव डेवलपमेंट होता है आपका। इसके अलावा फिजिकल फैक्टर रहता है, आप पूरी तरीके से उसमें पार्टिसिपेट होते हैं, आपकी फीलिंग्स होती हैं, अफेक्टिव डोमेन शामिल होता है। ये सारी चीज़ों को क्या करता है, writing skill कहीं ना कहीं बढ़ाता है। तो आप इस चीज़ को ध्यान रख सकती हैं। नेक्स्ट इसमें लिखा हुआ है राइटिंग, नोट करके लिखा हुआ है, writing is an act of forming letters, characters and the artfully putting them together as express thoughts, ideas and essentially component of any language learning. In English, it includes no knowledge of grammar, punctuation and the sentences structure. It means the जो writing skill क्या है, एक तरीके की आर्ट है, शब्दों का, लेटरों का, कैरेक्टरिस्टिक्स का, उसको हम क्या करते हैं एक साथ मिलाकर अपने थॉट्स को, अपने विचार को एक, एक क्या कहते हैं भाषा में कन्वर्ट करते हैं। यानी कि writing skill के हमारे जो कंपोनेंट होते हैं, लाइक लैंग्वेज हो गया, प्रोनाउंसिएशन हो गया, पंक्चुएशन हो गया, स्पेस गैपिंग कितनी देनी है। फिर इसके अलावा जो writing skill है वो एक तरीके प्रिजर्वेटिव स्किल है ना, आप चीज़ों को कैसे क्या करते हो, प्रिजर्व करते हो, इसके अलावा कैसे प्रेजेंट भी करते हो। तो ये सारी चीज़ें मैटर करती हैं कि जो आपका सेंटेंस मेकिंग है या सेंटेंस स्ट्रक्चर है वो कैसे है, पंक्चुएशन होना चाहिए प्रॉपर वे में, कॉमा, पॉज, ऐसे बहुत सारे ऐसे, अ, लिपि आते हैं, सिंबल्स आते हैं जिनके माध्यम से हम अपनी बातों को कहते हैं। जैसे विराम, विराम हो गया तो एक सेंटेंस के बाद हम विराम लगाते हैं। अगर अपनी बातों को हम दो सेंटेंस में कहना चाहते हैं तो कॉमा का यूज़ करते हैं, पॉज का यूज़ करते हैं, तो इस तरह की चीज़ों का यूज़ करते हैं। चलिए नेक्स्ट पढ़ते हैं। नेक्स्ट क्या देखिए, यहाँ पे चार्ट बना हुआ है लैंग्वेज स्किल। मैंने आपको बताया था कि ये चारों स्किल आपकी लैंग्वेज स्किल के लिए बहुत ज़रूरी है, जिसमें सबसे पहले हमने लिसनिंग स्किल पढ़ा था, यानी कि श्रवण कौशल, उसको हम क्या बोलते हैं, रिकॉग्नाइजेशन स्टेज। नंबर टू पढ़ा था हमने ओरल या स्पीकिंग स्किल, जो कि प्रोडक्टिव स्किल है, वहाँ पे आपको बोलना है, सारी चीज़ों को प्रोड्यूस करना है। नेक्स्ट पढ़ा था हमने रीडिंग स्किल, जिसको हमने आइडेंटिफाइंग स्किल बोला हुआ है। और फोर्थ वन जो हम आज कंटिन्यू कर रहे हैं writing skill, it means the preservative skill. तो लैंग्वेज स्किल पे कमांड होने के लिए आपकी इन चारों चीज़ों पे कमांड होना चाहिए। अब meaning क्या है, there are two form of language. मैंने आपको पहले ही बोला, introduction जब दिया आपको, introduction में मैंने बहुत सारे पॉइंट्स बोले हैं आपको। ओरल हो सकता है, रिटन हो सकता है। When we use the some sounds to express our thought then it is called the oral language. जब हम अपने विचारों को क्या करते हैं, किसी उसमें कन्वर्ट कर देते हैं, थॉट्स में कन्वर्ट कर देते हैं, मतलब सिंपल बोल देते हैं अपने थॉट्स जो हमारे अंदर हैं, तो वो ओरल लैंग्वेज हो गए, उसका कोई रिटन फॉर्म नहीं है। नेक्स्ट है, and when we express this sounds और symbol script then give stability to the language, then it is the form of language is called the written language.
जहाँ पर हम अपने विचारों को, ठीक है, क्या करते हैं, व्यक्त, मतलब अपने विचारों को व्यक्त करते हैं भाषा के रूप में, उसकी अभिव्यक्ति करते हैं, फिर ध्वनि को और सिंबल्स को और प्रतीकों को व्यक्त करना सीख जाते हैं, तो वही हमारा क्या कहलाता है, लेखन कौशल या लिखित भाषा। Okay, now we come to the next. Next है हमारा each language has its own script, ठीक है, font like font of Hindi is Devanagari. Her language की क्या होती है, हर भाषा की अपनी एक स्क्रिप्ट होती है। जैसे कि हिंदी भाषा की जो स्क्रिप्ट है वो क्या है, देवनागरी लिपि। आपको पता होगा हिंदी हमारी मदर टंग है, मातृभाषा है और वो देवनागरी हमारी लिपि है, ठीक है। तो ये था writing skill. और अगर देखा जाए हम कुछ और अगर यहाँ पे बोलना चाहें before going to discuss our definition regarding the writing skill, then तो मैं यही कहना चाहूँगी कि अगर हम साइकोलॉजिकली तौर पे बात करते हैं तो जो टीचिंग फॉर्मूलेज होते हैं वो कहीं ना कहीं बोलना तो ईजी है, पढ़ना भी ईजी है, लेकिन जो लिखना होता है वो थोड़ा कॉम्प्लेक्स प्रोसेस होता है, थोड़ा कठिन प्रोसेस होता है। आपको याद होगा एक, आ, हमारी एजुकेशनिस्ट हैं मैडम मरिया मॉन्टेसरी, इन्होंने इनको यही बोला हुआ है कि व्यक्ति क्या होता है, पढ़ने से पहले लिखना सीखना सही कहीं कहीं, कहीं मतलब मरिया मॉन्टेसरी का कहना है कि हम पढ़ने से पहले बच्चों को लिखना सिखाएँ। ये उनके विचार हैं कि लिखने के साथ पढ़ना तो आना ही चाहिए। इसलिए अगर हम बोल सकते हैं कि writing skill क्या है, एक स्पेसिफिक प्रोसेस है कि क्या अपनी विचारधारा को ना तो वह व्यवहारिक है और ना ही मनोवैज्ञानिक, इसलिए लिखने से पहले पढ़ने की प्रक्रिया यानी कि रीडिंग स्किल आपकी अच्छे से डेवलप होनी चाहिए। हाँ, अगर पॉसिबल है, जैसे एक घंटे में अगर हम, अ, रीडिंग कर रहे हैं तो उसके साथ साथ हमको राइटिंग की भी एजुकेशन दी जानी चाहिए, यानी कि हमें बोल बोल कर जो रीडिंग करने की आदत है उसको हम जैसे बोल रहे हैं वैसे ही हमें लिखना भी आना चाहिए। अगर इस अर्थ में आप देखोगे तो जो पढ़ाई है वो लिखाई के साथ साथ चलेगी, यानी कि रीडिंग स्किल आपकी writing skill के साथ चलेगी, ठीक। तो ये, ये उनका मत था, ठीक है, इसमें हमारा दो मत नहीं है सकता, हो सकता है कि जो पढ़ने की शिक्षा है कहीं ना कहीं लिखने से पूर्व दी जानी चाहिए, ठीक है। तो रीडिंग हमको आनी चाहिए before going to, uh, come into the writing skill. तो writing skill है और writing skill में अगर हम प्रॉपर वे में पढ़ना चाहते हैं तो हमें कुल मिला के हम इतना ही बोलेंगे कि writing skill जो ये फोर्थ नंबर पे आती है कि writing skill comes under the fourth place of the language skill. आपने अभी देखा, मैंने फ्लो चार्ट बनाया था। Writing skill कहीं ना कहीं डोमिनेंट रोल प्ले करता है आपके भावों और विचारों को समझने में। इसके अलावा सिंबल्स का यूज़ करना आपको आना चाहिए, लेटर्स जो अल्फ़ाबेट्स होते हैं, पंक्चुएशन, स्पेसेस, सिंटैक्स, है ना, ये सारी चीज़ें जो होती हैं ना कहीं ना कहीं आपके थॉट को बहुत ही प्रॉपर वे में कम्युनिकेट करती हैं, आपके आइडियाज़ को ट्रांसफ़र करती हैं सामने वाले तक और अपनी बात को पहुंचाती हैं। तो ये तो थोड़ा सा writing skill था। अभी हम डेफिनेशन देख लेते हैं। हमने meaning पढ़ा, introduction पढ़ा, अब डेफिनेशन की बात करते हैं। डेफिनेशन क्या है writing, ये according to the George Horace Lorimer, ठीक है, ये इनकी डेफिनेशन है और इस डेफिनेशन को आप देख लीजिए क्या है। Writing is like religion, every man who feels the feels the call must work out his own salvation. ठीक है, जॉर्ज होरास, जॉर्ज होरास लोरिमर, या इसको गोरेस भी बोल सकते हैं, कुछ लोग जी को जी ग बोलते हैं। तो लेखन धर्म की तरह है, जो व्यक्ति आवाहन का अनुभव करता है उसे अपनी मुक्ति के लिए काम करना चाहिए। यानी एक रिलीजन की तरह है, जो व्यक्ति पर्टिकुलर जिस चीज़ को एक्सपीरियंस करता है, फील करता है, वो अपने काम को करने के लिए फ्री रहता है और वो काम को कर सकता है। नेक्स्ट दे रखा है बाई बेल। तो बेल के अकॉर्डिंग क्या है, writing is the tool use to enable us to express that is in our mind and for one people is almost as important as a speech. यानी कि राइटिंग क्या है, एक तरीके का टूल है जिसको हम अपने विचारों को प्रकट करने के लिए यूज़ करते हैं, जिसमें अपनी बुद्धि का यूज़ करते हैं एक पीपल के द्वारा और कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ों को अपने भाषण के द्वारा एक्सप्रेस करने की कोशिश करते हैं। ये था बाई बेल। डेफिनेशन आप अपने हिसाब से देख सकते हैं, जरूरी नहीं है आप इन्हीं डेफिनेशन को करें, बट ये बहुत छोटी सी डेफिनेशन थी इसलिए हमने यहाँ पे मेंशन किया, इससे आपका आंसर काफ़ी इफेक्टिव हो सकता है। नेक्स्ट है बाई एस एम गाउड। ठीक है, एस एम गाउड का क्या है, to give shape and beautify the alphabet और letter is also called the writing. यानी कि आप शब्द मतलब शब्द, अ, शेप जिसको आकार बोलते हैं हम, ब्यूटीफाइंग का मतलब सुंदर, और आप अपने अल्फ़ाबेट्स के शेप को बहुत सुंदर तरीके से लिखते हैं या प्रकट करते हैं, उसके शेप्स को ध्यान रखते हैं और बहुत ही ब्यूटीफुली लिखते हैं, तो ये भी कहीं ना कहीं आपके जो अल्फ़ाबेट्स और लेटर्स हैं वो भी राइटिंग के पार्ट्स में आते हैं। तो ये मैंने writing skill डिस्कस किया आपसे डिटेल में, ठीक है, meaning डिस्कस किया, आपको डेफिनेशन डिस्कस किया, introduction डिस्कस किया। होपफुली इस वीडियो में दिक्कत नहीं होगा और ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है, writing skill आप पढ़ लीजिएगा, शॉर्ट नोट्स में भी आ सकता है और इट इज़ ये इनफ है इतना स्टडी मटेरियल आपके लिए। If you have any doubts you can ask me in my comment section. So please do like, share, subscribe my channel Learn with Concept by Archana Vishwakarma. Now signing off, Learn with Concept by Archana Vishwakarma.